क्या आप सभी उस एक सिंगल हैबिट के बारे में जानते हैं जो सभी वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है? चाहे आप ट्रांजिशन प्लान कर रहे हैं, ट्रांजिशन कर रहे हैं या ट्रांजिशन कर चुके इंडस्ट्री veterans हैं, और वो है LEARN-UNLEARN-RELEARN. दोस्तों, ये एक हैबिट आपके ग्रोथ माइंडसेट को डेवलप और सस्टेन करने के लिए जितनी इंपॉर्टेंट है, उससे ज़्यादा ये हमारी लाइफ के इंजन यानी हमारे प्रोफेशन के लिए एक इंजन ऑयल का काम करती है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त गिरीश कौशिक और स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Sacred Soldiers पर। दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं और मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को दबाएं, पर्सनलाइज दबाएं ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। आज सबसे पहले मैं उन सभी का धन्यवाद करना चाहूँगा और कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना चाहूँगा जो ये वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि आप वो सब लोग हैं जो सीखना और आगे बढ़ना चाहते हैं। दोस्तों, आपकी यही आदत और शिद्दत आपको उन ऊंचाइयों तक पहुंचा सकती है जो आप सोच भी नहीं सकते। आज का टॉपिक भी हमारा उसी सब्जेक्ट पर है, LEARN-UNLEARN-RELEARN. तो उम्मीद करता हूं आप सभी सीखने के लिए रेडी हैं, तो शुरू करते हैं। आप सभी को स्लेट या ब्लैक बोर्ड तो जरूर याद होगा। I hope जिनका बर्थ ईयर मिड एट्टीज़ या अर्ली नाइन्टीज़ है उनको तो ये बात ज़रूर याद होगी। मिलेनियल्स को व्हाइट बोर्ड या मार्कर याद होगा। दोस्तों, कैसे स्कूल में हम हर पीरियड या क्लास के बाद ब्लैक बोर्ड को साफ करते थे ताकि आने वाला टीचर नए सब्जेक्ट के हिसाब से उस पर कुछ लिख सके। सेम वे हमें अपनी पिछली जॉब, पिछले करियर या प्रोफेशन को भुलाकर अपनी नई जॉब और प्रोफेशन के लिए भी सीखना पड़ेगा। I believe आप सभी को याद होगा कि कैसे हम बचपन में कितने क्यूरियस होते थे कि कुछ हमें नया सीखने को मिलेगा, है ना। लेकिन हमारा रिजिड एजुकेशन सिस्टम, जहां पर हम लोग अपनी क्लास के साथ ग्रेड्स के लिए कम्पीट कर रहे हैं, लाइफ में ऐसा नहीं है। लाइफ में हम अपने आप के साथ कम्पीट करते हैं अपनी बेटर लाइफस्टाइल के लिए। और सेम वे हमारा रिजिड माइंडसेट हमें कुछ नया सीखने और करने से रोकता है। मार्शल गोल्डस्मिथ ने भी अपनी book what got you here won't get you there में भी कुछ ऐसा ही लिखा था कि कैसे हम अपने कंटिन्यूअल एजुकेशन से अपनी इस लिमिटिंग बिलीफ वाली सोच को हरा सकते हैं। फ्यूचरिस्ट मिस्टर एल्विन टॉफलर ने लिखा था, in twenty first century illiterate are not those who cannot read and write but those who cannot learn, unlearn and relearn. दोस्तों, लर्निंग तो हम सब करते हैं thanks to our conventional education system, but अनलर्न एंड रीलर्न करने से हम सभी हिचकिचाते हैं क्योंकि ये हमारे कंफर्ट जोन और स्टेटस को को चैलेंज करता है। आपकी चेंज को अडप्ट करने की काबिलियत और उन चेंजेस को प्रोएक्टिवली इंप्लीमेंट करने के क्रूशियल डिसीजन ये तय करेंगे कि आप आज के पाँच साल बाद कहाँ होंगे। यहाँ मुझे मिस्टर डार्विन का एक फेमस कोट याद आता है, it is not the strongest of the species that survive, not the intelligent one, but it is the one who are adaptable to the change. So what is learn, unlearn and relearn? Learning means to gain and acquire knowledge by means of study, experience और बाय टीचिंग्स, जो हमारे नॉर्मल सिस्टम में हो रहा है और चल भी रहा है सदियों से। लेकिन प्रोफेशनल करियर के लिए अनलर्न और रीलर्न करना जरूरी है। Unlearn to discard that knowledge which is outdated और not required, okay, and then relearn to acquire new knowledge और something new which is required for our job, profession और करियर ग्रोथ। क्या लगता है आपको कि हमारी सिविल में की हुई पढ़ाई एज it is military में काम आ पाई, या पंद्रह से बीस साल का मिलिट्री एक्सपीरियंस में जो हमने सीखा एज it is civil या कॉर्पोरेट करियर में काम आ पाएगा? इसका जवाब डेफिनेटली ना ही होगा। तो दोस्तों, क्या हमें ये रिजिड मेंटल अप्रोच को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है? Definitely yes. Based on our experience, education, हम सभी काफ़ी नॉलेजेबल लोग हैं, है ना? लेकिन दोस्तों, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए नॉलेज नहीं, विजडम चाहिए। जैसा कि चाइनीज फिलोसोफर लाओ त्ज़ु ने कहा था, to attain knowledge add something every day, but to attain wisdom remove something every day. Jim Collins ने अपनी बुक गुड टू ग्रेट में यह लिखा है, the most important lesson lays not in what I need to learn but first to know what I needed to unlearn. मतलब कि हम तब ज़्यादा नहीं सीखते कि जब हमें मालूम है कि हमें क्या सीखना है, रादर हम तब ज़्यादा सीखते हैं जब हमें ये मालूम है कि हमें क्या भुलाने की ज़रूरत है। दोस्तों, जितनी जल्दी आप इस फंडे को अप्लाई और इम्प्लीमेंट करेंगे, उतनी ही जल्दी आपकी प्रोफेशनल लाइफ और प्रोफेशनल जर्नी आसान हो जाएगी, क्योंकि you won't spend much time in satisfying your alter egos and things will start falling on place within no time.
मैंने पर्सनली ये फंडा अपनाया और इम्प्लीमेंट भी किया है and believe me it worked every time. तो चलिए अब देखते हैं कि कैसे करना है। सबसे पहला है आपका willingness to accept the change, the sooner the better. Second, do away with your self limiting belief. बाहर आइए इस सोच से कि हम नहीं कर सकते and get familiar with the unfamiliar situations. Third है आपका surround yourself with the like minded people. उन लोगों से साथ रहिए, उन लोगों से बातें कीजिए जो लर्निंग, अनलर्निंग और रीलर्निंग के प्रोसेस के बारे में जानते हैं और उसे अच्छा भी मानते हैं। आप अपने अपोजिट या डिफरेंट प्रोफेशनल के लोगों से भी बात कर सकते हैं और उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है आपका मेंटेन क्यूरियोसिटी। दोस्तों, जब हम किसी प्रोफेशन में ज्वाइन करते हैं या नए-नए किसी काम के बारे में सीखना शुरू करते हैं तो हम बहुत अच्छी तरह सीखते हैं क्योंकि हमारा क्यूरियोसिटी उस टाइम पीक पर होता है। इसीलिए आपको अपने लर्निंग कर्व को मेंटेन करने के लिए आपको अपना क्यूरियोसिटी भी मेंटेन रखना पड़ेगा। Fifth is you set smart goals. Smart goals आपको मोटिवेटेड और एक सेल्फ रिलायंस की फीलिंग देंगे, which is enough to keep you going. Six point है आपका find a mentor for support and who can push your limits. दोस्तों, मेंटर आपकी लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में स्पेशली आपको बहुत कुछ अचीव करने में आपकी हेल्प कर सकते हैं। Last but not the least, use self assessment tool for your self awareness कि आप पहले कहाँ थे, अब आप कहाँ हैं और आप कहाँ जाना चाहते हैं। रिमेंबर दोस्तों, लर्निंग, अनलर्निंग और relearning is a cyclic process for your success and believe me there are no shortcuts for success. So finally दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरी मेहनत, मेरे अभी तक के वीडियोस और मेरा आज का वीडियो भी आपको पसंद आया होगा और आपके प्रोफेशनल और करियर ग्रोथ के लिए हेल्पफुल रहेगा। दोस्तों, अगर आपको मेरे किसी भी वीडियो के किसी भी टॉपिक से थोड़ा भी हेल्प होता है तो please put your comment in comment section. मुझे बहुत अच्छा लगेगा ये जानकर कि आप, मैं आपकी कुछ भी हेल्प कर पाया। और आप अगर किसी और टॉपिक के बारे में भी जानना चाहते हैं वो भी आप मुझे लिख सकते हैं। डेफिनेटली उसके ऊपर मैं रिसर्च करके एक अच्छा वीडियो स्पेशली आपके लिए तैयार करूंगा। तो दोस्तों, keep motivating me, do like and subscribe. और आप ही नहीं, आप उनके साथ भी शेयर कीजिए जिनको इनकी एक्चुअल ज़रूरत है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीक ऐसे ही किसी इंफॉर्मेटिव सब्जेक्ट पर। तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे होम। जय हिंद, जय भारत।